बढ़ी जिग्यासा प्यदा हुई है और इसलिए मैंने भी सोचा कि क्यों ना इस बार मन की बात में एक नमो ड्रोन दिदी से बात की जाए हमारे साथ इस वक्त नमो ड्रोन दिदी सुनिता जी जुड़ी हुई है जो उत्तर पुदेश के सितापूर से हैं आईए उनसे बात करते हैं सुनिता देवी जी आपको नमस्कार नमस्युए सर। नमस्के चाहता हूँ थोड़ा कुछ बता धिजिए। आपकी पढ़ाई क्या हुई सुनिता जी और वैसे घर में कारोबार वगेर क्या है कारोबार वगेरा खेती वाड़ी करते हैं अच्छा सुनिता जी यह ड्रोन दिदी बनने का आपका सफर कैसे शुरू हुआ आपको ट्रेनिंग कहां मिली कैसे कैसे बढ़लाव क्या आया मुझे पहले से जानना है जी हमारी फूल पूरेफ को में हुआ था लाहाबाद में और वहीं से में को ट्रेनिंग मिली है तो तब आपने ड्रोन के विश्चे में सुना था कभी तर नहीं था एक बार ऐसे देखे थे जिए जिता कुछ पर कंद्र का है वहां पर हमने देखा था पहली बार वहां देखा था आमने ड्रोन शुनिता जी मुझे यह समझना है कि मानौड पहले दिन गए जी पहले दिन आपका दिखाया होगा फिर कुछ बॉर्ड पर पढ़ाया गया होगा फिर मैदान में ले प्रक्टिस क्या क्या हुआ होगा आप मुझे समझा सकती है पूरा वर्ण जी जी सकता है तो दूसरे दिन से हम लोगों की ट्रेनिंग शुरू हुई थी पहले तो थिवरी पढ़ाई गई थी दिन स्फीर से के लिए थे दो दिन क्लास में थे दो क्या क्या पाच है कैसे आपको क्या क्या या करना है ये चीजिक हो शुटर के थो मितलब क्या क्से उड़ाना है सक शिखाई वही थी दौर्न पिर ड्रोन काम क्या करेगा वो कैसे सिखाया? पिर रहेगी कोई दिक्तत नहीं हो सकती है और किसानों को भी बहुत अच्छा लग रहा है सारी सुधा आप खुद देखती हैं पानी दवा सबसाथ में रखती हैं और हम लोगों को सिर्फ आके खेट बताना पड़ता है कि कहां से कहां तक मेरा खेट है और सारा काम वाधा गं और लोग भी आते होंगे फिर तो बहुत भीड़ लग जाती है ड्रोन देखने के लिए बहुत सारे लोग आ जाते हैं जो बड़े बड़े खारमर्स लोग हैं वो लोग नंबर भी ले जाते हैं कि हम भी आपको बुलाएंगे इस तरह के लिए अचा कि मेरा एक मिशन है अब मुझे बहुत खुसी होगी कि जब मैं अकेली हूं मेरे साथ में और हजारों लोग खड़े होंगे तो बहुत अच्छा लगेगा कि हम अकेले नहीं बहुत सारे लोग हमारे साथ में ड्रोन दीडी के नाम से पहचानी जाती हैं चलिए सुनिता जी मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत बढ़ाई यह नमो ड्रोन दीडी यह देश में क्रिशी को आधुनिक बनाने का एक बहुत बड़ा माध्यम बन रही है मेरी बहुत-बहुत सुब कामना है साथियों आज देश में कोई भी खेत्र ऐसा नहीं है जिसमें देश की नारिशक्ति पीछे रह गई हो एक और खेत्र जहां महिलाओं ने अपनी नेत्रुत्वक्षमता का बहतरीन प्रदर्शन किया है वो है प्राकृतिक खेती जल संवरक्षन और स्वच्छता केमिकल्स से हमारी धरती मा को जो कश्ट हो रहा है जो पीडा हो रही है जो दर्द हो रहा है हमारी धरती मा को बचाने में देश की मातरु सक्ती बड़ी भूमी का निभा रही है देश के कोने कोने में महिलाएं अब प्राकृतिक खेती को विस्तार दे रही है आज अगर देश में जल जीवन मिशन के तहट इतना काम हो रहा है तो इसके पीछे पानी समित्यों की बहुत बड़ी भूमिका है इस पानी समित्य का नेत्रुत्व महिलाओं के ही पास है इसके अलावा भी बहने बेटियां जल सवरक्षन के लिए चव तरफा प्रयास कर रही है मेरे साथ फोन लाइन पर ऐसी ही महिला है कल्यानी प्रफुल पाटिल जी ये महराश्टर के रहने वाली है आईए कल्यानी प्रफुल पाटिल जी से बात कर उनका अनुभव जानते हैं कल्यानी जी नमस्ते नमस्ते सर जी नमस्ते कल्यानी जी पहले तो आप अपने विशे में अपने परिवार के विशे में अपने कामकाज विशे में जरा बताईए और फिर गाउं में खेती के काम में लग गई है क्योंकि आपके पास बेजिक नॉलेज भी है आपके पड़ाई भी खेतर में हुई है और अब आप खेती में जूड़ गई हैं तो क्या-क्या नए प्रवोक की हैं आपने सर हमने जो दस प्रकार के हमारी वनस्पतिय उसको एकत्रित करके उससे हमने ओर्गेनिक सवारनी बनाया जैसे कि जो हम पेस्टिसाइड वेगरा स्प्रे करते तो उससे पेस वेगरा जो हमारी मीत्रकेट रहती है वो भी वो नस्ट हो रहे है और हमारी स्वाइल का पोलूशन ह होता है जो सब केमिकल चीज़े वो पानी में गुल मिल रही है उसकी वज़े से हमारे बॉड़ी पर भी हानिकारक परिणाम दिख रहे हैं उस हिसाब से हमने कम से कम पेस्टिसाइड का यूद करके तो एक प्रकार से आग पूरी तरह प्राकुरूतिक खेती की तरफ जा रही ह हाँ जो अपनी पार्मपारिक खेती है सर वैसे हमने की पिछले साल क्या अनुभव आया प्राकोतिक खेती में अपने आगे के परिवार को अपने शुरक्षित करना है तो यह मार का उनम बना जरूरी है इस इसाफ से वो महिलाए भी सत्रिय सहबाव इसके अंदर दिखा रही है अजा कलेणी जी आपने कुछ जलसा उरक्षण में भी काम किया है उसमें क्या किया है आपने सर रेंवोर्टर हर्वेस्टिंग जो हमारे शास्किय जितने भी इमारते जैसे की प्रातर मिक्षाला हुई अंगनवाडिया हुए हमारी क्रामपंचे की जो बिल्डिंग है वहां के जो पानी है बारिश का वो सब इकटा करके हमने एक जगा पे कलेक्ट किया हुआ है और जो रिचार्शाप है सर के बारिश का पानी जो गिस्ता है वो जमीन के अंदर परकोलेट होना चाहिए तो उस हिसाफ से हमने 20 रिचार्शाप हमारे गाउं के अंदर किये हुए है और 50 रिचार्शाप का सैंक्शन हो गया है जल्दी उसका भी काम चालू होने वाला है चलिए कल्याणी जी आपले असी बोलून खूप आनन जाला तुम्हाला खूप खूप सुभेच्छा तर धन्यवाद मला यह तुमचे असी बोलून खूप खूप आनन जाला मंजे माझा आईश्चा तो संपुर्ण सार्थ की लागला माद जीवन असमी समस्ते भास सेवा करा चलिए आपका नाम ही कल्याणी है तो आपको तो कल्याण करना ही करना है धन्यवाद जी नवश्काप धन्यवाद साथियों चाहें सुनिता जी हो या कल्याणी जी अलग अलग छेत्रों में नारी शक्ति की सफलता बहुत प्रेरक है मैं एक बार फिर हमारी नारी शक्ति की स्पिरिट की रदय से सरहना करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों आज हम सब के जीवन में टेक्नोलोजी का महत्व बहुत बढ़ गया है मोबाइल फोन डिजिटल गैजेट्स हम सब की जिन्दगी का एहम हिस्सा बन रहे हैं लेकिन क्या अब कल्पना कर सकते हैं कि डिजिटल गैजेट्स की मदद से अब वन्य जीवों के साथ तालमेल बिठाने में भी मदद मिल रही हैं कुछ दिन बाद तीन मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस है इस दिन को वन्य जीवों के सवरक्षन के प्रती जागरुकता फ्यलाने के उद्देश से मनाया जाता है इस वर्स वर्ल्ड वाइड लाइफ दे की थीम में डिजिटल इनोवेशन को सर्वो पर ही रखा गया है आपको जानकर खुशी होगी कि हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में बन्य जीवों के सवरक्षन के लिए टेक्नोलोजी का खुब उप्योग हो रहा है पिछले कुछ वर्सों में सरकार के प्रयासों से देश में बागों की संख्या बड़ी है महराश्य के चंदरपूर के टाइगर रिजर्व में बागों की संख्या धाइसों से ज़्यादा हो गई है चंदरपूर जिले में इंसान और बागों के संगर्ष को कम करने के लिए आर्टिफिशल इंट्रिजेंस की मदली जा रही है यहां गाउं और जंगल की सीमा पर कैमेरे लगाए गए हैं जब भी कोई बाग गाउं के करीब आता है तब AI के मदद से स्थानिय लोगों को मोबाइल पर एलेट मिल जाता है आज इस टाइगर रिजर्व के आसपास के तेरा गाउं में इस व्यवस्ता से लोगों को बहुत सुविधा हो गई है और बागों को भी सुरक्षा मिली है साथ्यों आज यूवा एंटरप्रनेस भी वन्य जीव सवरक्षन और एको टूरिजम के लिए नए नए इनोवेशन सामने ला रहे हैं उत्राखन के रूर्की में रोटर प्रिसीशन ग्रूप्स ने वाइल्ड लाइप इंस्टिटूट अफ हिंडिया के सयोग से ऐसा ड्रोन तयार किया है जिससे के नदी में गड़ियानों पर नजर रखने में मदद मिल रही है इसी तरह बैंगलूरू की एक कंपनी ने बगीरा और गरूड नाम का एप तयार किया है बगीरा एप से जंगल सफारी के दोरान वाहन की स्पीड और दूसरी गतिविधियों पर नजर रखी जा सकती है देश के कई टाइगर डिजवर में इसका उप्योग हो रहा है आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और इंटरनेट ऑफ तिंग्स पर आधारी गरूड एप को किसी सीसी टीवी से कनेक करने पर रियल टाइम अलेट मिलने लगता है बन्य जीवों के समरक्षण की दिशा में इस तरह के हर प्रयास से हमारे देश की जय विवित्ता और समरुत हो रही है साथियों भारत में तो प्रकूति के साथ तानमेल हमारी संस्कृति का अभिन हिस्सा रहा है हम हजारों वर्सों से प्रकूरती और वन्य जिवों के साथ सह अस्तित्व की भावना से रहते आए हैं। अगर आप कभी महराश्टर के मेलगाट टाइगर रिजोर जाएंगे तो वहाँ स्वयम इसे अनुहव कर सकेंगे। इस टाइगर रिजोर के पास खटकरी गाउं में रहने वाले आदिवासी परिवारों ने सरकार की मदद से अपने घर को होम्स्टे में बदल दिया है। ये उनकी कमाई का बहुत बड़ा साधन बन रहा है। इसी गाउं में रहने वाले कोरकु जन जाती के प्रकास जामकरजी ने अपनी दो हेक्टर जमीन पर साथ कमरों वाला होम्स्टे तैयार किया है। उनके हां रुकने वाले परियटकों के खाने पिने का इंतजाम उनका परिवारी करता है। अपने घर के आसपास उन्हों ने आउशद ये पौधों के साथ आम और कौफी के पैड़ भी लगाये हैं। इससे परियटकों का आकरशन तो बढ़ाई हैं। दूसरे लोगों के लिए भी रोजगार के नए अफसर बने हैं। मेरे पहरे देशवास क्यों हो जब पशुपालन की बात करते हैं तो अक्सर गाय बैस तक ही रुख जाते हैं। लेकिन बकरी भी तो एक एहम पशुधन है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है। देश के अलग-अलग छेत्रों में अनेकों लोग बकरी पालन से भी जुड़े हुए हैं। ओडिसा के काला हंडी में बकरी पालन गाउं के लोगों की आजीविका के साथ साथ उनके जीवन स्तर को उपर लाने का भी एक बड़ा माध्यम बन रहा है। इस प्रयास के पीछे जयन्ती महापात्रा जी और उन यह दोनों बैंगलूरू में मैंनेजमेंट प्रोफिशनल्स थे लेकिन इन्होंने ब्रेक लेकर काला हंडी के साले भाटा गाउं जाने का फैसला लिया। यह लोग कुछ ऐसा करना चाहते थे जिस यहां के ग्रामीनों की समस्याओं का समाधान भी हो साथ ही वो ससकत भी बन इन्होंने मानिकस्तु एग्रो किस्थापना की और किसानों के स्राथ काम शूरू किया। जैनती जी और बिरेंजी ने यहां एक दिल्चस्प मानिकस्तु गोट बैंक भी खोला है। वे सामुदा इक स्तर पर बक्री पानन को बढ़ावा दे रहे हैं। उनके गोट फार्म म करिब दर्जनों बक्रियां है। मानिकस्तु गोट बैंक इसने किसानों के लिए एक पूरा सिस्टिम तयार किया है। इसके जरिये किसानों को 24 महने के लिए दो बक्रियां दी जाती है। दो वर्सों में बक्रियां नव से दस बच्चों को जन्म देती हैं, इन में से छे बच्चों को बैंक रखता है, बाकी उसी परिवार को दे दी जाती है, जो बक्री पारण करता है, इतना ही नहीं, बक्रियों की देखभाल के लिए जरूरी सेवाएं भी प्रदान की जाती हैं आज पचास गाउं के एक हजार से अधिक किसान इस दमपत्ति के साथ जुड़े हैं उनकी मदद से गाउं के लोग पशुपालन के क्षेत्र में आत्मन निर्भरता की और बढ़ रहे हैं मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगता है कि विभिन्न ख्षेत्रों में सफल प्रफेशनल्स छोटे किसानों को ससक्त और आत्मन निर्भर बनाने के लिए नए नए तरीके अपना रहे हैं उनका ये प्रयात हर किसी को प्रिरित करने वाला है मेरे प्यारे देश वास्यों हमारी संस्कृति की सीख है परमार्थ परमो धर्मह यानि दूसरों की मदर करना ही सबसे बड़ा कर्तव्य हैं इसी भावना पर चलते हुए हमारे देश में अंगिनत लोग निश्वार्थ भाव से दूसरों की सेवा करने में अपना जीवन समर्पित कर देते हैं ऐसे ही एक व्यक्ति है बिहार में बोजपूर के पीम सी भवेश जी अपने खेत्र के मुसहर जाती के लोगों के बीश इनके कारियों की खूप चर्चा है इसलिए मुझे लगा कि क्यों ना आज इनके बारे में भी आपसे बात की जाएं बिहार में मुसहर एक अत्यन्त वंचित समुदाय रहा है बहुत गरीब समुदाय रहा है बीमसी भवेश जी ने इस समुदाय के बच्चों की सिक्षा पर अपना फोकस किया है ताकि उनका भविश उज्वल हो सके उन्होंने मुसहर जाती के करीब आठ हजार बच्चों का स्कूल में दाखिला कराया है उन्होंने एक बड़ी लाइब्रेरी भी बनवाई है जिससे बच्चों को पढ़ाई लिखाई की बहतर सुविदा मिल रही है बीमसी जी अपने सबुदाय के सदस्यों के जरूरी डॉक्युमेंट बनवाने में उनके फॉम भरने में भी मदद करते हैं इससे जरूरी संसाधनों तक गाउं की लोगों की पहुंच और बैतर हुई है लोगों का स्वास्त बैतर हो इसके लिए उन्होंने सो से अधिक मेडिकल कैंप लगवाए हैं जब कोरोना का महा संकट सीर पर था तब भीमसी जी ने अपने खेत्र के लोगों को बैक्सिन लगवाने के लिए भी बहुत प्रोसाहित किया देश के अलग-अलग हिस्सों में भीमसी भवेश जी जैसे कई लोग हैं जो समाज मेंसे अनेक नेक कार्यों में जूटे हैं एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर हम इसी प्रकार अपने कर्तवियों का पालन करेंगे तहियक ससक्त राश के निर्मान में बहुती मददकार साबित होगा मेरे प्यारे देश वाचियों भारत की सुन्दर्ता यहां की विविदता और हमारी संस्कृति के अलग-अलग रंगों में भी समाहित है मुझे देखकर अच्छा लगता है कि कितने ही लोग निश्वार्त भाव से भारतिय संस्कृति के सावरक्षन और इसे सजाने सवारने के प्रयासों में जुटे हैं आपको ऐसे लोग भारत के हर हिस्से में मिल जाएंगे इन में से बड़ी संख्या उनकी भी हैं जो भाषा के खेतर में काम कर रहे हैं जम्मु कश्मीर में गौंदरभल के महमत मानशाह जी पिछले तीन दसकों से गोजरी भाषा को समरक्षित करने के प्रयासों में जूटे रहे हैं वे गुजर बकरवाग समुदाय से आते हैं जो की एक जनजातिय समुदाय है उन्हें बचपन में पढ़ाय के लिए कठीन परिश्रम करना पड़ा था वो रोजाना 20 किलोमेटर की दूरी पैदल ताय करते थे इस तरह की चुनवतियों के बीच उन्होंने मास्टर्स की साहित्यक्षेत्र में मानशाजी के कारियों का दायरा इतना बड़ा है किसे करीब पचांस समस्करोणों में सह जा गया है इनमें कविताएं और लोगईत भी शामिल हैं उन्हेंने कई किताबों का अनुवात गोजरी भाषा में किया है साथियों अरुणाचल प्रदेश में तीरप के बनवंग लोसुजी एक टीचर है उन्होंने वांचो भाषा के प्रसार में अपना एहम योगदान दिया है यह भाषा अरुणाचल प्रदेश नागालेंड और असम के कुछ हिस्सों में बोली जाती है उन्होंने एक लेंग्वे स्कूल बनवाने का काम किया है इसके वांचो भाषा की एक लिपी भी तैयार की है वो आने वाली पीडियों को भी वांचो भाषा शिखा रहे हैं ताकि इसे लुप्त होने से बचाया जा सके साथियों हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो गीतों और नुर्त्यों के माध्यम से अपनी संस्कृती और भाषा को समरक्षित करने में जूटे हैं करनाटका के वेंकप्पा, अंबाजी, सुगेट का उनका जीवन भी इस मामले में बहुत प्रेरणादाई हैं यहां के बागलकोट के रहने वाले सुगारकर जी एक लोग गायक हैं इन्होंने एक हजार से अधिक गौंधरी गाने गाये हैं साथी इस बाशा में कहानियों का भी खूब प्रत्यार प्रतार किया है उन्होंने बिना फिस लिये सेंकडों विद्यार्थियों को ट्रेनिंग भी दी है भारत में उमंग और उत्सां से भरे ऐसे लोगों की कमी नहीं जो हमारी संस्कृति को निरंतर सम्रद बना रहे हैं आप भी इनसे प्रेणा लीजिए कुछ अपना करने का प्रयास करिए आपको बहुत संतोष का अनुभव होगा मेरे पैरे देश बाश्यों दो दिन पहले मैं वारणसी में था और वहां मैंने एक बहुत ही शांदार फोटो प्रदर्शन ही देखी कासी और आसपास के युवाओं ने कैमेरे पर जो मॉमेंट कैप्चर किये हैं वो अधबूत है इसमें काफी फोटोग्राप्स ऐसी हैं जो मॉबाइल कैमेरे से खिच गई थी वाकई आज जिसके पास मॉबाइल है वो एक कंटेंट क्रियेटर बन गया है लोगों को अपना हूनर और प्रतिभा दिखाने में सोशल मीडिया ने भी बहुत मदद किये हैं भारत के हमारी वासाथी कंटेंट क्रियेशन के ख्षेतर में कमाल कर रहे हैं चाहे कोई भी सोशल मीडिया प्रेटफर्म हो आपको अलग-अलग विशों पर अलग-अलग कंटेंट शेर करते हमारी वासाथी मिल ही जाएंगे टूरिजम हो सोशल कॉज हो पब्लिक पार्टिसिपेशन हो या फिर प्रेरग जीवन यात्रा इनसे जुड़े तरह तरह के कंटेंट्स सोशल मीडिया पर मुझूद है कंटेंट क्रियेट कर रहे देश के विगाओं की आवाज आज बहुत प्रभावी बन चुकी है उनकी प्रतिभा को सम्मान देने के लिए देश में नेशनल क्रियेटर्स एवार्ड शुरू किया गया है इसके तहट अलग-अलग केटेगरीज में उन चेंज मेकर्स को सम्मानित करने की तयारी है जो सामाजिक परिवर्तन की प्रभावी आवाज बनने के लिए टेक्नोलोजी का उप्योग कर रहे हैं यह कॉंटेस्ट माई गौव पर चल रहा है और मैं कंटेंट क्रियेटर्स को इससे जुड़ने के लिए आगर करूंगा आप भी अगर ऐसे इंट्रेस्टिंग कंटेंट क्रियेटर्स को जानते हैं तो उन्हें नेशनल क्रियेटर्स एवोर्ड के लिए जरूर नॉमिनेट करें मेरे प्यारे देश्वास्यों मुझे इस बात के खुशी है कि कुछ दिन पहले ही चुनाव आयोग ने एक और अभियान के शुरुवात की है मेरा पहला वोट देश के लिए इसके जरिये विशेश रुप से फॉर्स्ट टाइम वोटर्स से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने का आग्रह किया गया है भारत को जोस और उर्जा से भरी अपनी वाश्रक्ति पर गर्वा है हमारे वाशाथ ही चुनावी प्रक्रिया में जितनी अधिक भागिदारी करेंगे इसके नतीजे देश के लिए उतने ही लापकारी होंगे मैं भी फर्स टाइम वोटर से आग्रह करूंगा कि वैं रिकोर्ड संख्या में वोट करें अठारा का होने के बाद आपको अठारवी लोगसभा के लिए सदस्य चुनने का मौका मिल रहा है यानि ये अठारवी लोगसभा भी युवा आकांशा का प्रतीख होगी इसलिए आपके वोट का महत्व और बढ़ गया है आम चुनावों के इस हल्चल के बीच आप युवा ना केवल राजनितिक गतिविद्यों का हिस्सा बनिए बलकि इस दोरान चर्चा और बहस को लेकर भी जागरुक बने रहिए और याद रखेगा मेरा पहला वोट देश के लिए मैं देश के इंफ्यूएंसर्स को भी आगर करूंगा चाहे वो खेल जगत के हो फिल्म जगत के हो साहित्य जगत के हो दूसरे प्रोफेशनल्स हो या हमारे इंस्ट्रागाम और यूटूब के इंफ्यूएंसर्स हो वो भी इस अभ्यान में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले और हमारे फर्स टाइम वोटर्स को मोटिवेट करें साथियों मन की बात के इस एपिसोड में मेरे साथ इतना ही देश में लोगसभाद चुनाव का माहोल है और जैसा कि पिछली बार हुआ था संभावना है कि मार्च के महने में आचार सहीता भी लग जाएगी ये मन की बात की बहुत बड़ी सफलता है कि बीते 110 एपिसोड में हमने इसे सरकार की परचाई से भी दूर रखा है मन की बात में देश की सामुहिक शक्ति की बात होती है देश की उपलब्दी की बात होती है ये एक तरह से जनता का जनता के लिए जनता द्वारा तयार होने वरा कारकम है लेकिन फिर भी राजनितिक मर्यादा का पानुन करते हुए लोगसभाव चुनाव के इन दिनों में अब अगले तीन महेने मन की बात का प्रसारण नहीं होगा अब जब आपसे मन की बात में समवाद होगा तो वो मन की बात का 111वा एपिसोड होगा अगली बार मन की बात की शुरुवाद 111 के शुभ अंक से हो तो इससे अच्छा भला क्या होगा लेकिन साथियों आपको मेरा एक काम करते रहना है मन की बात भले तीन महेने के लिए रुक रहा है लेकिन देश की उपलब्दिया थोड़ी रुकेंगी इसलिए आप मन की बात हैस्टेक के साथ समाज की उपलब्दियों को देश की उपलब्दियों को सोशल मीडिया पर डालते रहें कुछ समय पहले एक युवा ने मुझे एक अच्छा सुजाव दिया था सुजाव ये कि मन की बात के अब तक के एपिसोड में से छोटे छोटे वीडियो यूटूब शौट्स के रुप में शैर करना चाहिए इसलिए मैं मन की बात के स्रोताओं से आगर करूँगा कि ऐसे शौट्स को खुब शैर करें साथ क्यों जब अगली बार आपसे समवाद होगा तो फिर नई उर्जा नई जानकरियों के साथ आपसे मिलेंगा आप अपना ध्यान रखिए बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार